नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आप सबके लिए rajasthan bstc की फर्स्ट लिस्ट को जारी करने को लेकर बहुत बड़ी अपडेट है। bstc की दोस्तों काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है। कितने नंबर पर आपको काउंसलिंग करानी चाहिए? कल जो मैंने वीडियो अपलोड किया था, क्योंकि कल से ही काउंसलिंग स्टार्ट हुई है दोस्तों, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट के उसमें कमेंट आए थे कि सर हमें कितने नंबर पर bstc में काउंसलिंग करानी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, काउंसलिंग को लेकर काफ़ी सारे छात्रों में कन्फ्यूजन बना हुआ है। तो दोस्तों वो सभी कन्फ्यूजन इस वीडियो में आपके दूर हो जाएंगे कि कितने नंबर पर आपको bstc की काउंसलिंग करानी चाहिए, कितने नंबर तक दोस्तों आपको कॉलेज मिलने की संभावना रहेगी, क्योंकि इस बार bstc का रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा है। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जिनके 400 प्लस आए हैं, 500 प्लस आए हैं, प्लस दोस्तों आपके जो काउंसलिंग के माध्यम से दोस्तों यहाँ पर allotment होगा उसको लेकर बात करने वाले हैं। फर्स्ट लिस्ट 4 अगस्त को जारी की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट लिस्ट की जो प्रक्रिया है वो बोर्ड के द्वारा 4 तारीख तक पूरी होगी। कट ऑफ क्या रहेगी फर्स्ट लिस्ट की, उसको लेकर भी बात करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं यहाँ पर बात करूँगा कि आपको कितने नंबर पर काउंसलिंग करानी चाहिए और मिनिमम कितने नंबर पर आपको कॉलेज मिल सकती है। इससे पहले भी दोस्तों 2023 में, हालांकि अगर 2023 से कंपैरिजन करें तो 2023 में दोस्तों कट ऑफ कम रही थी 2024 की अपेक्षा, क्योंकि दोस्तों 2023 का रिजल्ट कम रहा था, पेपर का लेवल टफ था। इस बार दोस्तों रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा है bstc का, इसीलिए कट ऑफ भी आपकी बढ़ गई है। लेकिन उसके बावजूद भी दोस्तों हम बात करने वाले हैं। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को शेयर कर दें। कोई भी डाउट है कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों महावीर वर्धमान खुला विश्वविद्यालय BMOU की तरफ से दोस्तों कोटा की तरफ से परीक्षा का आयोजन किया गया था। इसके बाद दोस्तों रिजल्ट भी जारी कर दिया गया 16 दिन के अंदर, और उसके बाद अब काउंसलिंग भी जल्दी ही कराई जा रही है। इससे दोस्तों आपकी bstc की जो काउंसलिंग हो रही है, देख सकते हैं काउंसलिंग फॉर्म को लेकर लिंक आ चुकी है। यहाँ पर दोस्तों आपको काउंसलिंग कराने की सबसे पहले काउंसलिंग फॉर्म पर क्लिक करना है। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना दोस्तों, अगर आपने एक से अधिक काउंसलिंग आईडी है, यानी कि आपने दोस्तों एक से अधिक काउंसलिंग आईडी है, तो ऐसी स्थिति में काउंसलिंग आईडी से अलग-अलग आवेदन करना होगा। एक रोल नंबर पर एक ही फीस एक बार कटेगी। तो यहाँ पर काउंसलिंग आईडी, इसके बाद रोल नंबर आपको डाल देना है और मदर नेम। हालांकि काउंसलिंग आप खुद ना करें, किसी ई मित्र के द्वारा ही कराएं दोस्तों, क्योंकि आपसे कोई गलती हो सकती है। और ये देख सकते हैं दोस्तों ऊपर ही क्या लिखा हुआ है कि एक बार काउंसलिंग के बाद लॉक करने के बाद दोबारा संशोधन नहीं होगा। लॉक करने से पहले चयनित शिक्षा संस्थानों को सावधानी से भरें। यानी कि दोस्तों एक बार अगर आपने कॉलेज भर दी और कॉलेज भरने के बाद जैसे ही वो लॉक हो जाएंगी, क्योंकि कॉलेज के बाद लॉक करते हैं, अगर फिर दोस्तों आपने यहाँ पर कॉलेज लॉक कर दी तो फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। आप ये सोचें कि सर मैंने जल्दबाजी मैंने 10 कॉलेज भरी हैं, क्या मुझे और कॉलेज भरने का मौका मिलेगा? तो बिल्कुल नहीं मिलेगा। इसीलिए दोस्तों पहली काउंसलिंग कराते समय जो फर्स्ट लिस्ट से पहले ही काउंसलिंग होगी, उसी से आपकी दूसरी लिस्ट आएगी, उसी से तीसरी लिस्ट आएगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि काउंसलिंग कराते समय कॉलेज विशेष तौर पर अच्छे से भरें।
कॉलेज भरने की वजह से ही दोस्तों काफ़ी सारे छात्रों को सेम नंबर होने पर भी कॉलेज नहीं मिल पाती है। जैसे कि मैं आपको समझा देता हूँ दोस्तों, कल भी बताया था कि मान लीजिए किसी स्टूडेंट के 410 नंबर हैं और एक और स्टूडेंट के 410 नंबर हैं, लेकिन एक स्टूडेंट को कॉलेज मिल गई, एक को नहीं मिली। ऐसा काफ़ी बार होता है दोस्तों, ऐसे केसेस काफ़ी बार आते हैं। अब इसने भरी थी बीस कॉलेज और इसने जो 410 वाले इसने भरी थी पाँच कॉलेज तो इस प्रकार से दोस्तों आपकी यहाँ पर कॉलेज नहीं मिल पाती है, क्योंकि अगर आप कम कॉलेज भरोगे तो उसमें कम चांसेस रहेगा कि आपको कॉलेज मिले, क्योंकि अगर उन पाँच कॉलेजों में आपसे ऊपर नंबर वाले छात्रों ने जो आपकी कैटेगरी से हैं उन्होंने भी काउंसलिंग करा दी तो वहाँ पर कॉलेज नहीं मिल पाएगी। इसीलिए दोस्तों आपको ये भी ध्यान रखना है कि फ़र्स्ट लिस्ट में अस्सी परसेंट सीटें भर जाती हैं। ये ना सोचा कि मैं सेकंड लिस्ट में कॉलेज बढ़ा दूँगा, आप पहले अपनी मनपसंद कॉलेज भर लें, उसके बाद अपने पूरे ज़िले की कॉलेज भर दें, इसके बाद पड़ोसी चार पाँच जिलों की कॉलेज भर दें। टोटल आपको कम से कम हंड्रेड कॉलेज भरनी है। उसके बाद दोस्तों आपको उसमें ज़िले भी भरने हैं, ऑल राजस्थान भी करना है, क्योंकि इस बार जो बी एस टी सी का कट ऑफ़ है दोस्तों काफ़ी हाई जाने वाला है। अगर आपको कॉलेज की जानकारी नहीं है कि मेरे ज़िले में कितनी कॉलेज हैं, तो उसके लिए आप ऑफिशियली जो वेबसाइट है वहाँ पर ही दोस्तों B S T C college की दोस्तों यहाँ पर लिंक है, या फिर आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको इसकी लिंक दे दूँगा। पी डी एफ डाउनलोड करके आप अपने ज़िले की कॉलेज देख सकते हो। कल मैंने आपको बताया था कि जो लड़के हैं वो तो आपकी को एजुकेशन कॉलेज भरें और वो भी आपकी जिनमें हंड्रेड सीटें हैं, पहले हंड्रेड वाली भरें, उसके बाद दोस्तों आप पचास या डेढ़ सौ वाली भी सीटें हैं इसमें उनको भरें। और इसके अलावा दोस्तों जो वुमेंस हैं वो पहले, जो लड़कियां हैं वो पहले वुमेंस कॉलेज भरें, उसके बाद को एजुकेशन कॉलेज भरें। तो ये आपको भरते समय ध्यान रखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए अजमेर की कॉलेज है, अलवर की कॉलेज है, सबसे ज़्यादा कॉलेज जयपुर में है दोस्तों, और सबसे ज़्यादा सौ सौ सीटों वाली कॉलेज दौसा में है। दौसा में लगभग दोस्तों सभी कॉलेज ऐसी हैं सौ सीटें हैं, कुछ कॉलेजों में डेढ़ सौ सीटें भी हैं। तो ये कॉलेज भर सकते हैं। अगर आपको किसी भी हालत में बी एस टी सी करनी है, साल बर्बाद नहीं होनी देनी है, कहीं पर भी कॉलेज आपको लेनी है तो आप दौसा भर सकते हैं, जयपुर भर सकते हैं और राजस्थान भी कर सकते हैं। कॉलेज भी आप ज़रूर भरते हैं दोस्तों। तो ये तो हो गई आपकी दोस्तों काउंसलिंग को लेकर अपडेट। अब बात कर लेते हैं कितने नंबर तक आपको काउंसलिंग करानी चाहिए कम से कम। देखिए जनरल कैटेगरी की हालांकि 400 प्लस ही कट ऑफ जाएगी। पिछली बार जनरल की तीन सौ निन्यानवे कट ऑफ गई थी, पिछली बार तीन सौ निन्यानवे कट ऑफ गई थी दोस्तों जनरल कैटेगरी की, तो बाकी कैटेगरी कम रही थी। फिर भी अगर मैं बात करूं कम से कम कितने नंबर तक आप काउंसलिंग करा सकते हैं, मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको कॉलेज मिल जाएगी, लेकिन मैं ये बोल रहा हूँ कि आप काउंसलिंग कितने नंबर तक करा सकते हैं जनरल कैटेगरी वाले। इसके अलावा दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि जैसे आपकी काउंसलिंग पूरी हो जाएगी उसके बाद बीच में कभी-कभी कॉलेज नई और बढ़ बढ़ जाती हैं, सेकंड लिस्ट से पहले फर्स्ट लिस्ट से पहले, ऐसा पिछली बार हुआ है काफ़ी बार। तो आप काउंसलिंग करा लें। बाई लक अगर आपने जब काउंसलिंग कराई है और बीच में कॉलेज बढ़ जाती हैं क्योंकि नए ज़िले बने हैं तो कॉलेज बढ़ सकती हैं दोस्तों प्राइवेट कॉलेज, तो अगर मान लीजिए तीन से चार हज़ार सीटें बढ़ गई तो आपका यहाँ पर सुनहरा मौका रहेगा, इसीलिए आप काउंसलिंग करा लें, जो मैं आपको नंबर बताने वाला हूँ। देखिए, अगर आप मेल कैंडिडेट हैं या फिर फीमेल हैं या लड़की हैं, देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो मिनिमम आप 390 नंबर तक काउंसलिंग करा लें। 80 हैं तब भी आप करा सकते हैं, लेकिन मैं 390 आपको एक सेफ स्कोर बता रहा हूँ दोस्तों। इतने नंबर तक आप जनरल से हैं तो काउंसलिंग करा लें, फीमेल हैं तो आप 380 तक काउंसलिंग करा लें। मैं काउंसलिंग कराने की बोल रहा हूँ दोस्तों, ये नहीं बोला कि कट ऑफ कॉलेज मिल ही जाएगी, क्योंकि आपके जो तीन हज़ार रुपये काउंसलिंग में खर्च होंगे वो वापस हो जाते हैं अगर कॉलेज नहीं मिलती है। कराने में कोई आपका दोस्तों यहाँ पर सर्विस चार्ज नहीं लग रहा है, आप एक बार करा लोगे, हो सकता है आपके बाई लक कॉलेज मिल जाए। कॉलेज भरने की स्थिति मैंने आपको बता दी कैसे कॉलेज भरनी है, अधिक से अधिक कॉलेज भरें कम नंबर वाले। अब बात कर लेते हैं ओबीसी कैटेगरी में कितने नंबर तक आप काउंसलिंग करा लें। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो 380 तक कॉलेज भर सकते हैं, 375 भी है, पाँच नंबर कम ज़्यादा तो भी करा लें। और वहीं अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो 370 तक काउंसलिंग करा सकते हैं, इतने नंबर तक आप काउंसलिंग करा लें। अगर आप एससी कैटेगरी से हैं, माफ़ कीजिए पहले मैं यहाँ पर ई डब्ल्यू एस वालों को ई डब्ल्यू एस की बता देता हूँ, ई डब्ल्यू एस और एम बी सी से हैं तो आप मिनिमम तीन सौ पचहत्तर तक लड़के काउंसलिंग करा लें या 370 लेके चलिए, लड़कियाँ तीन सौ पैंसठ तक काउंसलिंग करा लें। इससे कम नंबर से कॉलेज नहीं मिलेगी एम बी सी और ई डब्ल्यू एस में। अगर आप एस सी कैटेगरी से हैं तो आप 360 तक काउंसलिंग करा लें, फीमेल हैं तो लगभग बराबर ही आप मान के चलिए तीन सौ पचपन लेके चल सकते हैं। अगर आप एस टी कैटेगरी से हैं, जी हाँ दोस्तों एस टी कैटेगरी से हैं, तो आप 350 तक काउंसलिंग करा लें, इससे कम नंबर पर काउंसलिंग ना कराएं लड़के लड़कियां। तो ये हो गई दोस्तों आपकी थोड़ी सी जानकारी सामान्य वाले विद्यार्थियों के लिए। लेकिन अगर आप संस्कृत से हैं, जी हाँ दोस्तों दो तरह की कॉलेज होती है, एक तो जनरल कॉलेज होती है, ये जनरल कॉलेज हैं, एक वो कॉलेज होती है जहाँ पर कोर्स संस्कृत होता है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ भीलवाड़ा में ये कॉलेज है संस्कृत। तो संस्कृत वालों की कट ऑफ बहुत कम रहती है सामान्य वालों की अपेक्षा। अगर आप संसद से जनरल कैटेगरी से हैं तो 320 तक काउंसलिंग करा लें, 300 तक करा लें। ओबीसी वाले भी लड़के लड़कियां हैं दोनों की अगर बात करूं तो 290 तक काउंसलिंग करा लें। एससी कैटेगरी से हैं तो भी आप 280 तक काउंसलिंग करा लें और एसटी कैटेगरी में आप 270 तक काउंसलिंग करा लें। पिछली बार एससी कैटेगरी में 260 नंबर पर कॉलेज मिली थी पिछली बार, लेकिन वो संसद वाली लड़की थी, इसीलिए दोस्तों ये तो संसद वालों की कट ऑफ है, बाकी मैंने हिंदी वालों की बता दी है। फर्स्ट लिस्ट को लेकर चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों काउंसलिंग कैलेंडर मैंने आपको कल ही अपडेट कर दिया था। पहली लिस्ट आएगी 4 अगस्त को, चार अगस्त को पहली लिस्ट आएगी, प्रथम लिस्ट, और इसके बाद आपकी आगे की डॉक्यूमेंट की प्रक्रिया रहेगी। कल मैं आपके लिए जल्दी डॉक्यूमेंट को लेकर वीडियो लेके आऊँगा कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। अभी चार तारीख तक तो दोस्तों आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए। चार तारीख तक आपको सिर्फ तीन हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फीस प्लस आपको कॉलेज भरनी है। कॉलेज भरते समय विशेष ध्यान रखना है, एक बार कॉलेज लो लॉक हो जाने के बाद आप दोबारा कॉलेज नहीं भर सकते हो, इसीलिए मैं आपको अभी अपडेट कर रहा हूँ। कॉलेज पूर्णतः आप संतुष्ट होने के बाद ही लॉक करें। ई मित्र वालों को जल्दी होती है क्योंकि उन्होंने और भी काउंसलिंग करनी होती है उनकी, उनसे आप साफ साफ उनके पास बैठकर दोस्तों कॉलेज भरवाएँ। जय हिंद, वंदे मातरम।